केंद्रिय सडग परिवहन मंत्री नितिन गड़करी लगातार कर रहे दिल्ली मुंबाइक्स पिस्वे की समीख शा नितिन गड़करी ने की प्रेस वार्था कहा मैं फोकट क्लास का समर्थक नहीं शित्रकोट में आफद बनी बारिश लगातार बारिश के चलते डही कच्छे मकान की दिवार बल्बे में दबने से हुई तीन लोगों की मौत सीतापूर में पुलिस को चक्मा देकर बदमाश हुए फरार घटा के जानकारी बिल्ले पर पुलिस मैकमे में हर कंप पुलिस की कारिश्च्छाली पर खड़े हुए सबाब बिजनौर में बढ़ रहा महिलाओं के खिलाफ अपराद महिला ने तीन लोगों पर लगाया सामुरिक दिश्चकर्ण कारोप मामले की चानगी में लिजिटी पॉलिस नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूजवल इंडिया आपके साथ मैं हूँ काज ओनरायन केंद्रिय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गड़करी दिल्ली मुंबई एक्स्पेस वे की लगातार समीक्षा करने में लगे हुए हैं और अलग-अलग राज्यों में जाकर जमीनी हालातों का जाज़ा भी ले रहे हैं इसी कड़ी में वो हर्याना, राजस्थान और मध्यप्रदेश जैसे राज्यों का दौरा कर चुके हैं और लगातार मीडिया के माध्यम से समीक्षा की जानकारी भी लोगों तक पहुँचाने का काम कर रहे हैं इसी बीच गुरवार को राजस्थान के दौसा में आजित नितिन गड़करी की प्रेस वारता के दौरान एक पत्रकार ने उन्हें एक ऐसा सवाल पूछा कि उसका जवाब सोशल मीडिया पर वारल हो गया दरसल पूछा गया था कि सडकों को पत्रकारों के लिए टोल फ्री करने की मांग क्या हो सकती है जिस पर नितिन गड़करी ने बड़े श्वालीन लहजे में ना सिर्फ मना कर दिया बल्कि उसका कारण भी बताया उन्होंने जवाब देते वे कहा कि मैं फोकर्ट क्लास का समर्तक नहीं हूँ और ये धन्दा अब बन है मन्तरी ने साफ किया है कि अच्छी सडक चाहिए तो पैसा दीना पड़ेगा आपको बता दें कि दिल्ली मुंबई एक्स्पेस वे से राश्ट्वे राजधानी दिल्ली और मुंबई की भी श्यात्रा में लगने वाला समय 24 घंटे से कम होकर करीब 12 घंटे रहे जाएगा एक्सपेस वे पर वहनों की नियुन्तम गती सीमा 100 किलोमीटर प्रती घंटा होगी सडक मंत्राले इसे बढ़ा कर 120 किलोमीटर प्रती घंटे करने पर लगातार विचार विमर्श कर रहा है और ये जो बयान है नतनगडकरी का वो तेजी के साथ सोशल मीडिया पर वारल हो रहा है और लोग इसको जम कर शेयर भी करते हुए नजर आ रही है चित्रकूट में लगातार हो रही बारिश के चलते कच्छे मकान की दिवार ढहे गई वहीं दिवार ढहने से इस हाथसे में मल्मे में दबने से भाई बहन और मा सही तीन लोगों की मौत हो गई पूरा मामला मौ थाना शेत्र के करहरी गाउं का है जहां अजर सिंग नाम की व्यक्ति के घर की कच्छी दिवार ढहने से मल्मे में दबकर उसकी पत्नी यशोदा और दो बच्चे रिशी और रिया की दर्दनाक मौत हो गई जानकारे की मताबक मितिकाय शोदा अपने दोनों बच्चों के साथ घर में खाना खा रही थी तभी अचाना कर्चे मकान की दिवार गिरने से ये दर्दनाक हद्सा हो गया वही हादसे की सूशना पर कई घंटो बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने शवो को मलवे से बाहर निकाला मामले में प्रशासन की ओर सिप्रित परिवार को मुख्यमंत्री राहाद कोश से आर्थिक मदब देने का एलान कर दिया गया है आपको बता दें कि जिले के मौथाने में बारिश का कहर लगातार जारी है जोहाँ पिछले तीन दिनों से लगातार बारिश हो रही है जिसके चलते अब तक आठ लोगों की जान जा चुकी है तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि बार बारिश की वजो से उत्तर प्रदेश के कई जिले प्रभावित हैं और कितने प्रभावित हैं ये आप चित्रकूट की खबर से पता कर सकते हैं और अंदाजा लगा सकते हैं यहां पर बार बारिश की वज़े से आठ लोगों की जान चली गई है भारी बारिश की वज़े से जोहाँ एक तरफ नदी नाले उफान पर हैं ऐसे में लोगों को आवगवन वे काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है तो वहीं दूसरी तरफ हालात ऐसे हैं कि जो गरीब हैं जिनके आश्याने जिनके कच्चे मकान हैं वो ढह रहे हैं बारिश की वज़े से जिसमें मल्बे विदमने से फिल्हाल तीन लोगों की जान चल गए जिसमें दो छोटे-छोटे मार्शूम बच्चे भी श्वावल हैं कच्ची मुष्टी की दिवार थी जहां परिवार का तो विदमी और दो बच्चे दिवार बरबरा के गिर गई चारवजे की गट्टा है और सभी जो आसपास के लोग हैं जोने जाके तुरंत रेस्किव किया वो बच्चों को सब को मैला को बाहर निकाला लेके गए थे एक बच्चा सांस कुछ ले रहा तरह लिए बता रहते कि महाराते में अभी शांस पूप लिया है और इसमें जो अनुमने साहता है जो आप में पूचा है नुग्रा राती जो इनके मारिस होते हैं जाच करें पुर्तिमुर्तक के इसाफ से इसमें सीगरी तो 20 घंटे के अंदर और तारी घंटे के अंदर हम लोग किरवा देंगे वही आगरा में पुलिस की तमाम कोशिशों के बावजूद भी जिले में अपराधों का ग्राफ लगातार बढ़ता जा रहा है जिले में अपराधियों के होसले कितने बुलंद है इसका अंदाजा आप इस बात से लगा स शुडू कर दी है मामले पुलिस से से टीवी फोटेज खंगाल रही है ताकि बदमाशों के खिलाव कोई सुराग हाथ लग सके आगरा के थाना एत्मदौला शेतर के कालंदी विहार के खुशी अस्पताल के सामने की पूरी घटना बताए जा रही है आगरा में लगातार अ इसकी अलावा हम बदमाशों पर लगातार कारवाई कर रही है लेकिन हकीकत क्या है वो इन तस्वीरों से बया हो ही जाती है रोजाना आगरा से ऐसी तस्वीर आती है जोहां पर लूट पार्ट हत्या बलातकार जैसी खटनाए घट रही है ताजा मामले से अंदाजा पुलिस कितनी भी अपनी पिट थप थपा ले लेकिन हाकिकत यही है कि बदमाशों के होंसले बुलंद है और इसी तरह से बदमाश लगाता एक के बाद एक कई घटनाओं को अंजाम दे रही हैं वहीं सीतापुर से एक ऐसा मामला सामनी आया जिसने पुलिस की कारशेली पर सवाल खड़े कर दिये जहां थाना इमीलिया सुल्तानपुर में नए थाना ध्यश्ट के थाने का चार्ट सम्हालते ही थाने में पुलिस कस्टडी से लूटकान का आरोपी फरार हो गया पूरा मामला थाना इमीलिया सुल्तानपुर का है जहां थाने की पुलिस दारोगाज्वी की बद्दे पार्टी के जश्ट में डूबी हुई थी इसी दुरान दूसरी और बदमाशों ने लूट की घटना को अनजाम दे दिया इसकी ज़ानकारी जैसे ही पुलिस को हुई तो पुलिस ने सवलांस की मदद से दो लुटेरों को गिरफतार कर लिया और दोनों को कस्टेडी में ठाने लिया आई है जिसके बाद एक आरोपी ठाने से पुलिस को चत्मा देकर फरार हो गया वहीं आरोपी के फरार होने की ज़ानकारी मिलते ही ठाना अध्यक्ष समेथ पूरे पुलिस मैंकमे में हरकम मजग गया मामली में थान अध्यक्ष ने बात को दबाने की काफी कोशिश की और सब के सामने लेकिन फिर भी बात आ गई जिसने पुलिस पर सवाल या निशान खड़े करना शुरू कर दिया है कि बर्दे पार्टी के जश्न में पुलिस इतनी डूबी थी कि ये पूरी घटना यहाँ पर घट गई और पुलिस हाथ पर हाथ धरे बैठी हुई है इतना ही नहीं यहाँ पर पुलिस कहीं ना कहीं इस पूरे मामले को दबाने की कोशिश कर रही है तस्वीरे आप देख सकते हैं यहाँ पर बर्दे पार्टी चल रही थी और जो चोर हैं जो बदमाश हैं वो पुलिस को चक्मा देकर फरार हो जाते हैं दरसल यहाँ पर पुलिस दो बदमाशों को पकड़ कर लेकर आई थी उन्हें कस्टडी में रखा हुआ था लेकिन बर्दे पार्टी यहाँ सेलिब्रेशन में पुलिस कर्मी इतने जादा मगन हो गए कि उन्हें पता ही नीचला कि दूसरा जो आरोपी है वो कव फरार हो जाता है हलाकि जैसे इसके सूचना पुलिस को मिली तो पुलिस मेंकमे में हर कंप मचक्या और आनन्फानन में ढूणने की कोशिश की गई लेकिन अब तक आरोपी का कुछ पता नहीं चल पाया है तो ये है उत्तरप्रदेश की पुलिस जहां पर ये कहा जाता है कि आपरेशन क्लीन चल रहा है रात में पुलिस कष्ट करती है बदमाशों पर लगातार रोक लगाई जा रही है बदमाशों के आतंकों को खत्म करने की कोशिश की जा रही है लेकिन हकीकत क्या है तो इस अबर पर ज्यादा अपडेर के लिए मेरे सेयोगी शिवराज मेरे साथ फोन नाइन पर जुड़ गए है सीतापुर से शिवराज क्या कुछ जानकारी मिर रही है क्या आरोपी का पता लगा पाई है पुलिस जो चक्मा देकर फरार हुआ था लेकिन यहां पर शिवराज यह सवाल है कि यहां पर ठाने के अंदर बदे सलिब्रीशन हो रहा है और दूसरी जो बदमाश वहां पर पकड़ कर लाए गए हैं वो पुलिस को चक्मा देकर फरार हो जाते हैं एक तरफ तो उत्तरप्रदेश की पुलिस यह कहती है कि हमारा जो खौफ है वो बदमाशों के अंदर है तो यह कौन सा खौफ है कि बदमाश आसानी से फरार हो जाते हैं यह तो लापरवाही है सीदे सीदे पुलिस की जिस तरीके से बात की जाए कि अभी जो दो ही दिन पहले थाना अधिक्शने यहां पे नए जो ताने देख साय थे उन्ह में बाते गोठाई हैं कि बहुत ज्यादा धूमिल हो रही है बिल्कुल यहां पर शिवराज यह भी पूछना चाहूंगी कि जिस वक्त यह बड़े सेलब्रेट यहां पर हो रहा था उस वक्त कितने पुलिस कर्मी थाने की अंदर थे बिल्कुल बहुत शुक्री है तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए तो सीतापुर का यह पूरा मामला है जहां पर पुलिस की कारेशेली पर सवाल इसलिए उट रहे हैं क्योंकि पुलिस में कमा बड़े मनाने में व्यस्त था और आरोपी इस बात का फायदा उठाकर मौके से फरार हो गया बताया जा रहा है कि जो आरोपी फरार हुआ है कुख्यात बदमाश है कई लूट जैसी घटनाओं में वो सनलिप्त था काफी दिनों से उसके तलाश की जा रही थी जैसे तैसे वो पुलिस के हट्ते चड़ा लेकिन एक बार फिर से पुलिस को चपमा दे कर फरार हो गया हलाकि इस पूरे मामले में कोई भी आधिकारिक बयान सामने नहीं आया है ना ही इस पूरे मामले में कोई भी कुछ बोनने के लिए तैयार है वही अमेची के कोतवाली शेतर में उस वक्त हड़कम मच गया जब एक महिला ने संदेग्द परसुतियों में अपने बच्चे के साथ ट्रेन से कट कर खुदकुशी कर ली वही बच्चे के साथ महिला के खुदकुशी करने की घटना की सुष्णा मिलते ही ग्रामिण मौके पर इखटा हो गए जिसके बाद ग्रामिणों ने पुलिस को मामले की सूष्णा दी वहीं मौके पर पहुंचे पुलिस ने शवो को पोस्मार्टम के लिए भेज दिया है और मामले की जाश परताल में जुट गई है अमेची कोतवाली शित्र के सेपियन स्कूल के मोड के पास के पूरी घटना बताई जा रही है हाला कि ये साफ नहीं हो पाया है कि महिला ने अपने बच्चे के साथ खुदखुशी करने की कोशिश क्यों की लेकिन फिल्हाल दोनों शवो को कोस्मार्टम के लिए भेज दिया गया है और स्पूरे मामली की चानवीन की जा रही है कि आखिर ये महिला कौन थी और उसके साथ ये मासूम बच्चा क्या महिला का ही बच्चा था या वो कोई और था या फिर खुदखुशी के लिए उसे उक्साने की कोशिश की गई थी इसके पीछे क्या पहलू है उनको जानने की कोशिश लगातार पुलिस कर रही है लेकिन फिल्हाल महिला की और मासूम की शुनाक नहीं हो पाई है वही आ मेठी में पिछले तीन दिनों से लगातार उग रही बारिश के चलते गोमती नदी का जलस्तर बढ़ रहा है नदी का जलस्तर बढ़ने से निजामुदीनपूर, भंदौर, मुईदीनपूर, सहित कई ग्राम सभाओं के तराई टट की सैक्रो बिगा फसल जलमगन हो गई है बता दे कि इसमें धान, उड़द, जैसी तमाम जो फसल है वो पूरी तरह से बरबाद हो रही है जिसे किसानों को भारी नुकसानों का सामना करना पड़ रहा है तो अमेठी के तस्वीरे आप देख रहे हैं और ये खेत कम नज़र आ रहे हैं और ये नदी जादा नज़र आ रही है आप देखें यहाँ पर फसल लहराती हुई नज़र आती थी लेकिन अब सिर्फ चारो तरफ पानी ही पानी नज़र आता है भारी बरसात की वज़र से नदियों का जरस्तर लगातार बढ़ता जा रहा है जिसकी वज़र से किसानों की जो खड़ी फसल थी वो पूरी तरह से चौपट हो गई है किसान परिशान है लगातार मदद की गुहार लगा रहे हैं क्योंकि इस बार भारी बारिश के वज़र से नदी नाले उफान पे होने की वज़र से नदी का जो पानी है वो अब खेतों में जा रहा है तो वैसे ही लगातार हाथ से हो रहे हैं भारी बारिश के वज़र से लोगों की जान जा रही है लोग परिशान हैं दूसरी तरफ और ये दूसरा मुद्धा भी निकल कर सामने आया है जहां पर अब कई बिगाफ फसल जो है किसानों की वो बर्बाद होती हुई नजर आ रही है वहीं आगरा की थाना समशबाद में उस वक्त हड़कप मच गया जब मरहमपुर गाउं में एक दमपती ने घर में एक कमरे में एक साथ फासी लगा कर खुदकुशी करने की कारण का कोई पता नहीं चल पाया है सूशना पर पहुची पुलिस ने शबो को कबज मिले कर मामली की जाच परताल शुरू कर दी है आगरा का यह पूरा मामला जहां पर घर की कमरे में फासी लगा कर एक दमपती ने खुदकुशी कर ली है आखर यह खुदकुशी क्यों की गई इसके पीछे क्या वजा है यह साफ नहीं हो पाया है कोई सुसाइड नोट नहीं बरामद हुआ है और ना ही परिजनों की तरफ से कोई बयान सामनी आया है लगातार पूश्टाज की जा रही है कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि दमपती ने घर में फासी के फंदा लगा कर खुदकुशी कर ली और उसके बाद अब इस पूरे मामरे की चानवीन की जा रही है वहीं बिजनों में एक महिला ने कार सवार तीन लोगों पर चाकू की नोप पर दुशकर्म करने का आरोप लगाया है मारमे में पीडिता ने नगला सोती थाने में तीन लोगों के खिलाब तहरीर दी है फिलाल पुलिस मामले की चानवीन कर मुकदमा दर्ज कर जाश परताल की बात के रही है बता दें कि दिल्ली के रहने वाली एक महिला का आरोप है कि वो पिछले कुछ तिन पहले अपने मूँ बोले भाई मुहसिन के साथ यहाँ शादी समहारों में आई थी लेकिन यहाँ पर गाउं सबलपुर बीतरा में वो रह रही थी और कल दोपहर जब वो नगला सोती बस अड़े पर खड़ी थी तो कार सवार को श्लोग आए और महिला को बिशनौर बस अड़े छोड़ने के नाम पर कार में बठा लिया पेडित महिला का आरोप है कि कार में बैठने के बाद कार ड्राइवर सहीद कुल तीन लोगों ने चाकू की नोकपर उसके साथ दुशकर्म किया और उसे घटना स्थल पर ही छोड़ कर मौके से फरार हो गए वहें मामले में मुकदमा ना लिखे जाने पर हिंदू जागर्ण मंच और बीजोपी के पूर्व सांसत कुवर भारतींदर सिंग नागला सोती थाने पहुँचे और घटना को लेकर पुलिस से बादशीत कर मुकदमा दर्ज करने की बाद कही इसके साथी कारेकर्टाओं ने जब कर प्रदर्शन किया है फिल्हाल पुलिस मामले की तफ्तीश के बाद मुकदमा दर्ज करने की बाद कह रही है तो ये बहुत बड़ा सवाल है कि महिलाओं की सुरक्षा को लेकर महिला शर्शक्तिकरण को लेकर लगातार खबरे सामने आ बस अड़े छोड़ने के बहाने कार्ट सवार युकों ने उसके साथ दुशकर्म किया ऐसा उसका आरोफ है कि चाकू की नोग पर दुशकर्म किया गया और जब वो थाने पहुंचे इस मामले की शिकायत कराने के लिए तो उसकी शिकायत नहीं दर्ज की गई जिसके बाद कुछ कारकरताओं ने हंगामा किया और जैसे तैसे रिपोर्ट दर्ज की गई है लेकिन बड़ा सवाल ये है कि महिलाओं को शशक्त किया जा रहा है महिलाओं को सुरक्षा देने के लिए योगी सरकार पूर जोर कोशिश करती है दावे करती है बादे करती है लेकिन सवाल इतने दावों इतने बादों के बाद भी सारे चार साल हो गए हैं अब भी महिलाओं के खिलाब जो अपराद है वो खत्म नहीं हुए हैं खत्म मैं कहूं तो गलत होगा कम ही नहीं हुए हैं खत्म तो बहुत दूर की बाद है बिजनौर का इक पुरा मामला है जहां पर एक महि के लोगे खटा हुए कारकरता मौके पर पहुँचे और जैसे तैसे मामले को दर्ज कराया है फिलाल इस पूरे मामले की चानवीन की जा रही है तो विजनौर काई पूरा मामला जहाँ पर चाकु की नोख पर एक महिला के साथ दुशकर्ण की बारदात को अंज़ाब दिया गया ऐसा महिला का कहना है कि वो बस अड़े जाने का इंतजार कर रही थी लेकिन तभी कारसवार युवकाई चाको की नोग पर उसके साथ दुश्कन किया और मौके से फरार हो गए बलातकार की कारवाई निश्यत होने चाहिए और जांच होने चाहिए और जांच के उप्रान सही धारा होने रेकॉर्ट दल पर तो अभी तक सबसे पहली चीज़ है कि हाँ पर महिला अधिकारी आए और महिला अधिकारी जाते है और जो उसके चोट के निशान है तो जल्दी से जल्दी वो चोट के निशान जो है वो दर्ज के जहां और डॉक्तर के जाए और डॉक्तर मुझे बोला कि कल्पों रॉड़ के बार बर साजाएगी तो उनकी जर्वान में होना रोग लिया तो मैं दिल्ली जानने के लिए आ अर meet रिया भालता के मा छोट केया मा पिटा केया मा बसकगत भाल एक मैं फिछ चले जाओगी तो उसके वार में वो पड़िती क्यों तो यंशे और इसी खबर पर जाद आपडेट के लिए मेरे से योगी नहीं मेहमद मेरे साथ फोन नाइन पर जुड़ गए है नहीं क्या कुछ जानकारी मिल रही है एक महिला जो की दिली की रहने वाली है बिजनौर अपने भाई के साथ शादी सम्हारों में आती है लेकिन वापस लोटते वक्त उसके साथ दुश्कम की घटना होती है और लेकिन कारवाई नहीं की जाती नहीं मेरी आवाज मिल रही है जी देखिए यहां बिजनौर के नांगल भाना छेतर में एक मामला प्रकाश में आया है एक महीला ने गैंग रेक का तीन लोगों पर आरोफ लगाया है उसने बताया है पुलिस को के वो दिल्ली से अपने एक मूँ बोले भाई के पर आई थी जहां वो बस की इंतिजार में खड़ी हुई थी तो तब ही एक कार सवार तीन लोग वहां आते हैं और उसे बिजनौर बस स्टेंड तक छोड़ने की बात कहके हुए उसे कार में ले जाते हैं महीला का आरोफ है कि इसी दौरान उनोंने उसके साथ गैंग रेक किया है और इस बात को लेकर नांगल खाने गई जहांपर उसने पुलिस पर कारवाई ना करने का आरोफ लगाया है उसके बाद पूर सांतर और भातेर सी महात कहुझते हैं उनोंने पुलिस से कहके इस मामले में कारवाई करने की बात कही है पलिकों लेकिन सवाल ये है कि UP पुलिस ये कह रही है कि महिलाओं के खलाफ जो अपराद बढ़ रहे हैं जब महिलाओं और इनंग घटनाओं की रिपोर्ट दर्ज कराने जाती है तो उनकी रिपोर्ट दर्ज नहीं की जाती क्यों क्या वजा है जी दिख्षिप पुलिस ने इस मामले में महिला की तहरीर ली थी और जाज कर कारवाई करने की उससे बात की थी लेकिन उसके बावजूद भी कारवाई जब नहीं हुई तब वहाँ पर जन्पर्ति निधी पहुँचे और पुलिस पर कारवाई करने की बात कर रही है चले ठीक है बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी पहुचाने के लिए तो विजणौर का इपूरा मामला जोहाँ पर चाकू की नोग पर महिला ने आरुक लगाया है कि उसके साथ तीन लोगों ने दुशकर्म की घटना को अंजवाम दिया लेकिस सवाल ये है कि यूपी पुलिस ये कहती है कि हम अपराद में कमी ला रहे हैं बदमाशो के होसले बुलंद होने से पहले ही हम उने धराशाही कर रहे हैं लेकिन उसके बावजूद भी इनके होसले देखिए कि चाकू की नोग पर महिला के साथ दुशकर्म करते हैं और यहां पर पुलिस की लापरवाही देखिए कि तमाम यहां पर पहलू सामनी आए हैं महिला खुद गई है थाने रिपोर्ट दर्च कराने लेकिन उसके बावजूद भी कोई कारवाई नहीं हुई है वहीं गॉंडा में एक युवक ने फासी लगा कर खुदकुशी कर ली है मितत ने खुदकुशी करने से पहले एक वीडियो भी बनाया जो कि अब सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वारल हो रहा है और लोग जम कर युवक को खुदकुशी के लिए मजबूर करने वालों के खलाब कारवाई की मांग कर रहे हैं बता दे कि युवक ने खुदकुशी करने से पहले एक वीडियो बनाया था और मामले की जाज़ परताल में जुड़ गई है करनल गंश के लूदी विज़े राश्पुर्वा का ये पूरा मामला बताया जा रहा है हमें नाजाज बताया जा रहा है हम कुछ चांते नहीं है इस मामला में लोकुस में फोन किया है और भौला रामसंकर ये लोग बहुत साफिनें से ताड़ते थे इसलिए उपनी जान दे रहे है और हमारे घर वालों को न सताया जाए वहीं बारबंकी में 15 सितंबर की राज से लगातार हो रही बारिश के चलते जोहां एक और पूरा जिला पानी में डूपता नजर आ रहा है वहीं मसौली थाने के सेचों के कमरे सही पूरा परिसल जलमगन हो गया है इतना ही नहीं पानी के साथ साथ जहरीले साफ और बिच्छू भी थाने परिसल में घुसाए है जिसके चलते पूरे स्टाफ में देहशत का मौहल है मुसलाधार बारिश के चलते यहां पूरिस कर्मियों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है बता दें कि मसौली थाना बारबंकी बहराई च्छाइवे पर सडख से कई फिट नीचे बना हुआ है जिसके चलते बरसाब के समय यहां हर साल पानी भर जाता है और ऐसी ही तस्वीरें हर साल सामने आती है उसके बावजूद भी कुछ बदलाब नजर नहीं आता है तो बारबंकी के तस्वीरें जहां पर पूरा जिला जलमगन होता हुआ नजर आ रहा है तो पानी के सासा, जहरीले साप और बिच्छू ठाने में घुस्ते हुई नजर आ रहे हैं ऐसे में पुलिस कर्मियों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है मत्रा के ठाना गोगर्दिन लाके के सकरवा गाउं में एक 16 साल के किशोर की इलाज के दौरान मौत हो गई बता दें कि 13 सितंबर को सुभा के समय नाबालिक गाउं के पास हाईवे पर दौर लगाने गया था जहां एक अनंतित बाइप ने नाबालिक को पीछे से टक्कर मार दी जिसके बाद नाबालिक को गंभीर हालत में अस्पताल में भरती करा दिया गया जहां इलाज के दौरान आज उसकी मौत हो गई है मामले में पुलिस आगी की कारवाई में जुटी हुई है बहराईश के नगर कोतवाली में जिला अस्पताल में दिन्देहारे चोर एक बाइप चुरा कर ले गए जानकारी के मदाबिक मौहमद आलिफ मठीरा चुराहे से जिला अस्पताल दवा लेने गए थे और इस दोरान उन्होंने बाइप अस्पताल के सामने खड़ी कर दी और अस्पताल के अंदर चले गए वहीं जो वो वापस बाहर आये तो उनकी बाइप गायट थी वहीं चोरी की पूरी बारदाद पुलिस पूर के सिस्टिवी कैमरे में कैद हो गई और इस पूरे मामले की जानकारी अब जुटाई जा रही है सिस्टिवी फुटेज के आधार पर च्छान बीन की जा रही है क्योंकि सिस्टिवी फुटेज में चोर बाइक चुराकर अस्पताल से बाहर की ओर जाता हुआ नजर आ रहा है और इसे फुटेज के आधार पर पोलिस छानवीर में जुटी हुई है और इसे के साथ फिलाल खबरों में इतना ही बागी खबरों के लिए आप बने रहे न्यूस पल इंडिया के साथ